हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम ऐसी चीज़ के बारे में बताएंगे जो कि अब तक यूट्यूब पर इतनी अच्छी से वीडियो बनाया नहीं गया है। तो मैं आज बात करूंगा क्रांतिकारी नेता, जिसको फादर ऑफ द नेशन कहा जाता है। मैं बात कर रहा हूं महात्मा गांधी जी के बारे में, जिनका पिक्चर हर नोट्स पर आप देखने के लिए मिलेंगे होंगे जब आप देखेंगे इंडियन करेंसी। तो तो इस तरह की बात को हम कैसे हम बयां करेंगे, आपको अंतिम तक जरूर देखना है ताकि आपको ये क्लैरिटी समझ में आए कि किस कैसे कैसे हमारे भारत देश को आज़ाद दिलवाने में महात्मा गांधी का अहम भूमिका रोल रोल कैसे था, इन्होंने कितनी मेहनत के साथ, कितने जान जोखिम लेने के बाद भारत देश को आज़ादी दिलाने में उनका सबसे अहम रोल था। तो इस तरह के कहानी हम आज बहुत ही आसान भाषा में आप लोगों के सामने बोलने की कोशिश करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे, व्याख्या करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें। तो मैं बात करूंगा महात्मा गांधी, जो मैं बात करूंगा महात्मा गांधी जिनका प्रत्येक 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के नाम से मनाया जाता है। उस दिन कॉलेज, यूनिवर्सिटी, इंस्टीट्यूट और विभिन्न सरकारी कार्य छुट्टी रहते हैं, क्योंकि उस दिन महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। किस वर्ष हुआ था? तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। उनकी माता जो थे बहुत ही रिलीजियस, मतलब धार्मिक लेडी थी, मतलब बहुत ही धार्मिक में विश्वास कर रही थी, इस तरह की उनकी माता थी। उनकी जो फादर था जिनका नाम काबा गांधी था, जो कि राजकोट के एक छोटे राज्य के दीवान थे। और महात्मा गांधी सात साल के उम्र में, मतलब सेवन इयर्स के उम्र में ही स्कूल ज्वाइन कर लिए थे। वो उतना ब्रिलियंट नहीं थे, मतलब he was not honest, he was honest but not brilliant, okay. और तेरह साल के उम्र में ही वो शादी कर लिए थे कस्तूरबा गांधी के साथ, लव मैरिज था उनका। मतलब उस समय चाइल्ड मैरिज को बढ़ावा दिया जाता था, तो वो उनका जो शादी हो गया, विवाह हो गया, सत्तर साल के, तेरह साल की उम्र में ही हो गया था। फिर शादी होने के बाद, विवाह होने के बाद आदमी थोड़ा मतलब कुछ करने की कोशिश करता है, मतलब कैरियर में ऊंची पायदान पे जाना चाहता है, मतलब सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने के बारे में सोचता है, अपने करियर के बारे में सोचता है व्यक्ति। तो इसलिए वो।
इंग्लैंड की तरफ मूव कर गए, मतलब स्टड, मतलब लॉ की स्टडी करने के लिए वो चल गए। उस समय उनका जो उम्र था मतलब सत्रह साल का था, ठीक है। फिर वो वहाँ पर स्टडी करने के बाद लॉ की स्टडी कंप्लीट कर लिया, तो फिर वो भारत देश में वापस आ गए। अब प्रैक्टिस की बात है तो वो प्रैक्टिस करने के लिए मुंबई चल गए, वहाँ पर उन्होंने प्रैक्टिस की। लेकिन आप जानते हैं उनको जो वकील बनने का था इंटरेस्ट वो नहीं था ज़्यादा, क्योंकि आप जानते ही हैं जब आप वकालत करते हैं, आप जब लॉयर लाइन में रहते हैं तो आपको बहुत सारी गलत चीज़ को भी आपको सत्य मानकर आपको प्रेरित मतलब प्रो आपको सामने बोलना होता है, आपको डिसीजन लेना होता है, आपको मतलब झूठ चीज़ को भी आपको दिखाना होता है। तो ये उनकी आदत नहीं थी। आप तो जानते ही हैं महात्मा गांधी बहुत ही ईमानदार व्यक्ति थे। फिर उन्होंने निर्णय लिया कि साउथ अफ्रीका जाएं, वहाँ पर उन्होंने coolie barrister as a role निभाया। वहाँ पर देखा कि बहुत सारे इंडियन पीपल को, बहुत सारे लोग जहाँ जो लोग वहाँ पर काम करते थे उनको देखा, अपने आँखों से देखा, ऑब्जर्वेशन किया कि वहाँ पर इंडियन भारत देश के लोगों को काफ़ी इंसल्ट किया जाता था। मतलब एक जो होता है ना, मतलब छोटे कास्ट को बड़े कास्ट वाला कैसे गलत निगाह से देखता है, उसी तरह वहाँ पर भारत देश के लोगों को वहाँ के लोग काफ़ी इंसल्ट करते थे। मतलब एक हरास होता है ना, मतलब हरासमेंट, उस तरह करते थे। उनको देखकर महात्मा गांधी को काफ़ी दिल में चोट लगा और फिर उन्होंने निर्णय लिया कि हमको कुछ ऐसे कदम उठाना पड़े जिससे हमारे भारत देश के जो लोग हैं उनको ये उनको इतना स्ट्रगल का सामना न करना पड़े, लोगों को ताना न सुनना पड़े। इस तरह के उनकी बात को आ, उनके माइंड में चलने लगा उस समय। फिर उन्होंने कुछ समय बाद आफ्टर सम टाइम इंडिया वापस आए। फिर उन्होंने अपने देश को ब्रिटिश रूल से आज़ाद दिलाने के लिए उन्होंने निर्णय लिया। मतलब वहीं से जब स्ट्रगल स्टार्ट होता है, मतलब भारत देश के लोग जब साउथ अफ्रीका में काम करते थे उनको हरास किया जाता था, तंग किया जाता था। उन सबको देखते हुए जब वो भारत देश लौटे महात्मा गांधी जी ने, तो उन्होंने निर्णय लिया कि हमको अब भारत देश को आज़ाद दिलाना है, भारत ब्रिटिश रूल के द्वारा, ब्रिटिश रूल से आज़ाद दिलवाना है। फिर उन्होंने after world war war first, मतलब वर्ल्ड वार उस समय चल रहा था, तो उसके बाद ब्रिटिश ब्रिटिश जो उनका जो जो भी लोग थे, तो उन्होंने पंद्रह मासूम लोगों को, मासूम भारतीय लोगों को भून दिया। उसमें मेन भी थे, वोमेन भी थे, चिल्ड्रेन भी थे, जिसको आज के दौर में जलियांवाला बाग कहा जाता है, जिसका घटना अमृतसर में हुआ था 1919 में। This tragedy and inhuman act pained Gandhi ji very much. मतलब गांधी जी बहुत ही दिल से टूट गए। मतलब इस तरह के ट्रेजेडी उन्होंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखे थे। मतलब 1500 लोगों को, भारतीय लोगों को मार देना ब्रिटिश के द्वारा, समझ सकते हैं कितना मतलब पूरा देश में मतलब मतलब बहुत ही क्रूरता सरकार जैसे मैंने आ गया भारत देश में, इस तरह का व्यवहार होने लगा था। मतलब लोग टूट गए थे, मतलब ये कैसे व्यवहार किया जा रहा है भारतीय देश के लोगों के द्वारा, मतलब लोगों के प्रति इस तरह का माइंड में आने लगा। लोग टूटने लगे, मतलब लोग कहाँ जाएं कोई समझ में नहीं आ रहा था। उस समय महात्मा गांधी जी सामने आए और उन्होंने बहुत अच्छे निर्णय लिया। उन्होंने सबसे पहले नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ब्रिटिश के खिलाफ लाना शुरू किया। उसमें बहुत सारे भारतीय नेता और भारतीय लोगों को जेल भेजा गया। फिर 1930 में महात्मा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस शुरू करने का निर्णय लिया, सिविल डिसोबीडियंस डिसोबीडियंस मूवमेंट, जिसमें महात्मा गांधी के द्वारा, महात्मा गांधी जी के द्वारा सॉल्ट लॉ रोक तोड़ा गया, सॉल्ट लॉ को तोड़ा गया, जिसमें महात्मा गांधी को ब्रिटिश सरकार के द्वारा अरेस्ट कर दिया गया। फिर कुछ समय बाद उनको रिलीज कर दिया गया। रिलीज जैसे ही हुआ उनको फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बुलाया गया, जिसमें ब्रिटिश सरकार के अकॉर्डिंग बहुत सारे ऐसी चीज़ें थी जिसमें ब्रिटिश सरकार को ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाली थी, जिसके वजह से महात्मा गांधी जी ने इस फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से नाखुश थे। फिर उस समय और इन महात्मा गांधी जी का जो लास्ट था, लास्ट मूवमेंट, वो मूवमेंट बहुत ही पावरफुल मूवमेंट था। इस मूवमेंट के द्वारा जो लास्ट मूवमेंट था, पहला तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था, दूसरा था सिविल डिसोबीडियंस और तीसरा जो कि लास्ट मूवमेंट था महात्मा गांधी जी का करियर का, जो कि पूरा देश को हिला दिया था। मतलब वो था मूवमेंट क्विट इंडिया मूवमेंट। माने ब्रिटिश सरकार भारत छोड़कर भाग जाए, मतलब इस तरह का मूवमेंट था। इसी मूवमेंट के कारण भारत देश आज़ाद हुआ। ये जब मूवमेंट स्टार्ट हुआ उस समय साल था 1942। इसमें महात्मा गांधी जी भी अरेस्ट हुए, फिर छोड़ दिया गया। फिर मूवमेंट महात्मा गांधी जी को अरेस्ट करने के दौरान भी मूवमेंट लोगों के द्वारा चलाता रहा, चलता रहा। इसलिए ये कभी आ, रुका नहीं, मतलब आज़ादी लेकर ही रुका। तो इस तरह का मूवमेंट स्टार्ट हुआ। महात्मा गांधी जी इस तरह स्ट्रगल करके अपनी ज़िंदगी का काफ़ी हिस्सा भारत देश को आज़ाद दिलाने में उन्होंने काफ़ी योगदान दिया है। इनका जो कहानी है कभी भुलाया नहीं जा सकता है। लोग को अभी भी प्रेरित उनसे लेना चाहिए, क्योंकि इतने स्ट्रगल करना, लोगों को अपने तरफ एकत्रित करना, मतलब इकट्ठा करना, लोगों को अपने तरफ खींचना, ध्यान खींचना और ब्रिटिश सरकार के ख़िलाफ़ होना, इस तरह का उन्होंने स्ट्रगल किया। लेकिन आज के युवा और स्टूडेंट लोग इतने छोटी छोटी स्ट्रगल देखते हैं और टूट जाते हैं और गलत कदम उठा लेते हैं। तो इन लोगों से हम कहना चाहेंगे कि क्यों ऐसे हरकत करते हैं। जब महात्मा गांधी जी ने लड़कर दम लिया, उसी तरह आपको भी दम मतलब एकदम खून पसीना करके मेहनत कर दीजिए, ज़रूर आप सफलता होइएगा। आप कैसे भी कोई भी ज़िंदगी से आप परेशान हैं, आपको ज़रूर कामयाबी होंगे। जिस तरह महात्मा गांधी जी ने भारत देश को आज़ाद दिलाने में अहम भूमिका निभाई। इसी तरह का वीडियो पाने के लिए हमारा वीडियो हमेशा शेयर करते रहें, like करते रहें, कमेंट्स करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।